मुपसिल थाना छेतर के कमरपूर गाउन निवासी एक साधी सुधा युवक के द्वारा खुद को बिहार पुलिस का दरोगा बताते हुए दूसरी साधी रचाने का मामला सामने आया है मामले में बेगु सराय में फ्रात्मिकी दर्च कराई गई थी जिसके बाद बक्सर पुलिस को वारंट भेजा गया है जिसके आधार पर पुलिस छापे मारी करूच से गिरफ्थार करने की कोशिश कर रही है इस पी मनीश कुमार ने इस संदर में जानकारी देते हुए बताया कि आरोपी युवक ने सहबाद रेंज के डियाईजी का एक फर्जी पत्र भी बतोर सबूत लर्की के पक्च को दिखाया था उक्त पत्र का सत्यापन डियाईजी करयाले से कराते ही फर्जी वारा सामने आ गया जिसके बाद लर्की पक्च के लोगों के द्वारा थाने में प्रात्मिकी दर्ज कराई गए इस प्राथमिके के आलोक में बक्सर पुलिस को अब वारंट भेजा गया है जिस वारंट के आलोक में पुलिस छापे मारी कर कमरपुर गाउनिवासी इंद्रजीत राय के पुत्र अमित कुमार को गिरफ्तार करने की कोशिश में लगी हुई है